हरियाणा तक की टीम इस वक्त गुरुग्राम के सेक्टर 17 के राव दान सिंह के ठिकाने पर मौजूद है, जहां सुबह सात बजे के करीब ईडी के तकरीबन छह कर्मचारी पहुंचे थे और तब से इस रेड को अंजाम दे रहे हैं। देश भर में पांच शहर ऐसे हैं जहां पे राव दान सिंह और उनके परिजनों के अलावा जो मैसर्स अलाइड कंपनी थी उनके अधिकारियों के खिलाफ भी ये रेड जारी है। गुड़गांव, महेंद्रगढ़, बहादुरगढ़ और इसके अलावा अन्य इलाकों में भी ये रेड जारी है। इन्हीं गाड़ियों में बैठकर सवार होकर ईडी के जो अधिकारी थे वो यहाँ पे पहुँचे हैं और सुबह से तकरीबन सात बजे से ये परिवर्तन निदेशालय की टीम यहाँ पे रेड करने में लगी है। दरअसल तेरह सौ बयानवे करोड़ रुपए का ये मामला है। मैसर्स अलाइड कंपनी जिसने ये बैंक से लोन लिया था तेरह सौ बयानवे करोड़ रुपए और तब से इस लोन को चुकाया नहीं। मामले की शिकायत सीबीआई को सौंपी गई थी। सीबीआई ने इस पूरे मामले की तफ्तीश की और अब इस पूरे मामले की तफ्तीश परिवर्तन निदेशालय भी कर रहा है। दो दिन पहले ही अमित शाह महेंद्रगढ़ में गरजे थे और दो दिन के बाद ये परिवर्तन निदेशालय की रेड कहीं ना कहीं सियासी घमासान भी अपने सियासी घमासान की तरफ इशारा जरूर कर रही है। हालांकि अब कांग्रेसी नेता ये कहने में लगे हैं, विपक्ष ये कहने में लगा है कि एक बार फिर विधायकों को, जिस इससे पहले धर्म सिंह छोकर, उनके बेटे और अब राव दान सिंह के तमाम ठिकानों पर ईडी की रेड कहीं ना कहीं विपक्ष की आवाज़ को दबाने की एक साजिश हो सकती है। लेकिन ज़रूर राव दान सिंह की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि मैसर्स अलाइड कंपनी ने जो तेरह सौ बयानवे करोड़ रुपए का लोन लिया था, जिसकी की जांच सीबीआई करने में लगी थी। हालांकि सीबीआई की तफ्तीश में क्या कुछ निकल के आया यह भी साफ नहीं है, लेकिन अब जिस तरह से ईडी ने छापेमारी शुरू की है, मुश्किलें ज़रूर बढ़ सकती हैं राव दान सिंह की। कैमरामैन प्रवीण कुमार के साथ नीरज वशिष्ठ, गुरुग्राम, हरियाणा तक।